मुझसे कोट में उलजने से बेतर यही होगा गोविंद कि मौमले को बाहर ही रफा दफा कर देते हैं तुम तो जानते ही हो कि इंदर जीत चड़ा कभी शिकस्त नहीं खाता चड़ा तुने कभी बच्चों को बिजली की तार से पतंग उतारते देखा हैं क्या कुछ तारे ऐसी होती हैं जिसमें से उलजी हुई पतंग बच्चे भी उतार लाते हैं यह और बात है दामिनी के केस को छेड़ कर जो तार तुने छू लिया है बिजली का वो जटका लगेगा के तू जटक न भूल जाएगा रस्सी जल गई पर बल नहीं गया गुपता चार लाक देने को तयार है एक छोकरी की इज़त के लिए ये रकम बहुत है बहुत तरकी कर ली चड़ा कानून की दलाली से इज़त की निलामी तक आ गए इस पेशे को भड़वागिरी कहते हैं जला मत नहीं तो ये केस यही रफादफा कर दूँगा ना तारीख ना सुनवाई सीधा इंसाफ वो भी ताबर तौप चड़ा समझाओ इससे समझाओ ऐसे खेलोने बाजार में बहुत बिकते हैं मगर इसे खेलने के लिए जो जिगर चाहिए ना वो दुनिया के किसी बाजार में नहीं बिकता मर्द उसे लेकर पैदा होता है और जब ये धाई किलो का हाथ किसी पर परता है ना तो आदमी उटता नहीं उट जाता है सबका जवाब कल अदालत में दूँगा और हाँ अगर अदालत में तुने कोई बत्तमीजी की तो वही मारूंगा जज आडर आडर करता रहेगा और तू पितता रहेगा रिलेक्स बोई